है गाइस वेलकम बैक और जैसे कि देखिए मैंने बताया था कि हम MCQs भी डिस्कस किया करेंगे। तो 15-16 लोगों ने जो है रिक्वेस्ट किया, ठीक है? तो इसलिए जो है मैं कोशिश कर रहा हूँ मोबाइल से ही रिकॉर्ड करूँ क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता है लाइव आने में और उस सब चीज़ों में। तो 10-10 क्वेश्चन जितने भी हो पाएंगे हम रिकॉर्ड कर लेंगे और उसको जो मैं क्वेश्चन डालता रहूँगा, आप अटैम्प्ट करिए और फिर जो है मैं उसका आंसर जो है एज ए वीडियो पोस्ट कर दूँगा, ठीक है? देखिए क्वेश्चन मैंने एक पोस्ट किया था ये कि which of the following is not the factor that resulted into India's decision of not joining the ReCAAP, regional comprehensive economic partnership India ने ज्वाइन नहीं की, ठीक है? तो इसका क्या क्या रीजन था? देखिए तीन रीजन दिए हुए हैं, आपको बताना कि इसमें से कौन कौन से हैं या नहीं है। पहला huge trade deficit with ReCAAP, यानी कि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप है उसके साथ काफ़ी हमारा एक तरह से डेफिसिट है, फर्स्ट स्टेटमेंट, ठीक है। हाँ, उसके अलावा दूसरी स्टेटमेंट क्या बोलती है इसके अंदर? दूसरी स्टेटमेंट बोलती है Indian investor are investing in ReCAAP country instead of India, ठीक है, ये दूसरी स्टेटमेंट। थर्ड कह रहा है कंसर्न ऑफ डेयरी फार्मर। तो इसमें आपको समझना पड़ेगा कि कौन सी स्टेटमेंट नहीं है, ये देखनी है। देखिए ये तो हमारा बहुत बड़ा, यानी कि अब पहले आपको ये पता होना चाहिए रिकैप क्या है। देखिए रिकैप क्या है, जो आसियान कंट्रीज है, ठीक है, आसियान कंट्रीज और उनके साथ जिनका फ्री फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ठीक है, तो उसके लिए जो है एक ये पूरा एग्रीमेंट बना रहा बनाया जा रहा था रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, जिसके अंदर एक कोशिश की जाती है गुड्स और सर्विसेज का जो है आ, सारा जो है एक पैक्ट बनाया जाए जिसमें गुड्स सर्विस को कवर किया जाए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ को कवर किया जाए, तो ये सब चीज़ें कवर होगी। तो इसको क्या है, ये स्टार्टिंग कब से हुई? ये 2011 से करीबन स्टार्टिंग हुई है इसकी, ठीक है, फिर से इसकी मीटिंग हुई, तो ये सब चीज़ें होती रही। पहले कंट्रीज़ कौन सी हैं? देखिए आसियान की जो कंट्रीज़ हैं पता ही आपको, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. उसके अलावा कौन सी कंट्री फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में, जैसे चाइना हो गया, Japan, India, South Korea, Australia और न्यूजीलैंड, ये याद रखिए। देखिए यूएस नहीं है इसमें, गलती नहीं करनी है एक तो। उसके बाद देखिए इंडिया ने अभी मना कर दिया। इंडिया क्या बोला, इंडिया के इंडिया देखिए साफ साफ बोला कि हमारा ऑलरेडी जो है ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा है, यानी कि हमारा अगर बात करें तो हम लोग जो है कम चीज़ें भेजते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं जो आसियान कंट्रीज है, या फिर उसमें चाहे चाइना भी हो, चाइना भी इंक्लूड हो जाएगा, आसियान में नहीं है बट फ्री ट्रेड में, तो इसलिए हमें लॉस होगा, ठीक है, ऑलरेडी हमारा ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा। तो ये तो एक रीज़न था कि हमने साफ साफ बोला ट्रेड डेफिसिट है, तो ये स्टेटमेंट तो सही है, तो ये आंसर में नहीं आएगी, ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट। दूसरी देखिए सेकंड क्या कहता है, Indian investor are investing in ReCAAP countries instead of India. देखिए ऐसा कोई प्रोविजन नहीं था कि इंडिया के जो इन्वेस्टर्स हैं वो रिकैप कंट्रीज में जो है इन्वेस्ट करेंगे, इंडिया में नहीं करेंगे, ऐसा कोई नहीं था। तो सेकंड स्टेटमेंट यानी कि ये आंसर में होगी क्योंकि ये नॉट करेक्ट है। क्या पूछा है, नॉट करेक्ट. थर्ड है concern of dairy farming. Dairy farming का देखिए बहुत बड़ा कंसर्न था, ऐसा माना जाता है जैसे न्यूजीलैंड हो गया तो वहाँ पे डेयरी प्रोडक्ट बहुत सस्ते में जो है आते हैं, उसके अलावा चाइना के गुड्स भी, तो ये सब चीज़ें जो हैं इंडिया के इंटरेस्ट को, इंडियन मार्केट को हर्ट करेंगे, तो इसलिए जो है ये मेक इन इंडिया का हमारा जो इनिशिएटिव उसको भी हर्ट करेंगे। तो ये सब चीज़ें, उसके अलावा डेटा लोकलाइजेशन का भी इश्यू था, वो भी याद रखिए कि डेटा हमारा हमारी कंट्री में नहीं रहेगा। तो ये सब चीज़ें देखते हुए ये जो आ, एक तरह से <clears throat> बोल सकते हैं कि नोट में आएगा, यानी कि सेकंड ये वाला कंसर्न नहीं था, ये दोनों कंसर्न बिल्कुल ठीक है। तो ये ये स्टेटमेंट कट हो जाएगी, ये स्टेटमेंट कट जाएगी, तो आंसर इसका टू ओनली हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखिए, which of the following events are reference to the work of doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar ji के वर्क पूछें क्या क्या रहे हैं, क्या क्या नहीं रहे हैं। तो इसमें देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी बार यूपीएससी में आ चुका है, अगर आपने प्रॉपर चीज़ें पढ़ी होंगी तो आप समझ जाएंगे। एक ही स्टेटमेंट अगर आपको पता होगी तो आप जो है इसको बहुत आसानी से फिल्टर आउट कर सकते हैं। स्टेटमेंट क्या है, देखिए फर्स्ट नंबर की स्टेटमेंट क्या है इसमें। स्टेटमेंट वन कहती है ही फॉर्म्ड बहिष्कृत हितकारिणी सभा, ठीक है, बहि बहिष बहिष्कृत, तो बहिष्कार जिसको कहते हैं, बहिष्कार हितकारिणी सभा, ठीक है। तो ये कहते हैं कि जिससे अनटचेबिलिटी को रिमूव किया जाए। ये पूछते हैं तो ये अंबेडकर जी ने काम किया था, ठीक है। उसके अलावा all India all India anti untouchability league, देखिए ये अगर आपको सिर्फ स्टेटमेंट टू पता है, ठीक है नहीं है, तो आप जो है पूरा करेक्ट कर सकते थे, ठीक है। यानी कि दो स्टेटमेंट तो आप इससे हटा ही सकते हैं, क्योंकि देखिए all India anti untouchability league जो है ये महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया था अनटचेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए। इसके लिए जो है बाद में इसका रीनेम भी किया गया हरिजन सेवा संघ, ठीक है, सर्वेंट्स ऑफ अनटचेबल सोसाइटी इसको बोलते हैं, ठीक है। इसका जो है इस टाइम जो इंडस्ट्री इंडस्ट्रियलिस्ट थे घनश्याम दास बिरला, उन, उन वो जो है इसके प्रेसिडेंट बने और अमृतलाल ठक्कर जो है उसके सेक्रेटरी बने। तो ये वाली स्टेटमेंट गलत होगी, इसको आप हटा दीजिए। अब पहले आपको क्या करना है, ऐसे ही देखिए स्टेटमेंट करनी है, ये हट गया तो इससे ये हट गया, इससे ये हट गया, अब बचे आपके ए और बी। अब देखते हैं, कहते हैं he led temple entry movement at Kalaram temple. देखिए कालाराम टेम्पल के ऊपर नासिक के अंदर जो है वहाँ पे भी काफ़ी प्रोटेस्ट किया था बी आर अंबेडकर ने 1930 के आसपास। दलित को जो है एंट्री नहीं दी जाती थी टेम्पल्स के अंदर, ठीक है। तो नॉन वायलेंस मूवमेंट वहाँ पे शुरू हुआ, करीबन पंद्रह हज़ार लोगों ने जो है पार्टिसिपेट किया, टेम्पल में एंट्री करनी थी, लेकिन नॉन वायलेंट था, वायलेंट वायलेंस नहीं हुआ यहाँ पे, ठीक है। सत्याग्रह पाँच साल तक चलता रहा और फाइनली जो है आ, आ, जो भी अनटचेबल्स बोल सकते हैं आप, दलित बोल सकते हैं, इनको अलाउ किया गया मंदिर में। इसके बाद देखिए अंबेडकर जी ने साफ साफ बोला था कि हम देखिए टेम्पल में एंट्री नहीं, ऐसा नहीं कि हमें ज़रूरी है मंदिर जाना, लेकिन हमें अधिकार होना चाहिए, ठीक है। तो स्टेटमेंट थ्री is okay. अगर आपको स्टेटमेंट वन नहीं भी पता तो अभी आप आंसर करेक्ट कर लेंगे कि ए होगा, ठीक है। लेकिन ये जो बहिष्कृत हिता हितकारिणी सभा जो है ये भी जो है 1924 में बी आर अंबेडकर ने लॉन्च की थी। इसके अंदर भी जो अनटचेबिलिटी है उसको ख़त्म करने के लिए इसको किया गया। जो ग्रीवांसेज होते हैं उनको जो है आ, कैसे आ, जो है गवर्नमेंट के पास रखा जाए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें की थी। तो बोल सकते हैं ये पहली ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने अपना पॉलिटिकल और सोशल जो है एम एक तरह से अचीव किया, ठीक है। तो ये सब चीज़ पता होनी चाहिए। तो इसमें स्टेटमेंट में क्या होगा आंसर पूरा, आपका आंसर होगा ए, ठीक है, बहुत ईजी है। चलिए।
नेक्स्ट आता है ये ये देखिए मैपिंग हम ऑलरेडी कर चुके हैं, मुझे नहीं लगता कि ये क्वेश्चन आप गलत करेंगे। मैच द फॉलोइंग है, आपको मैच द फॉलोइंग नहीं, आपको देखना है कि कौन सा मैच कर रहा है कौन सा नहीं कर रहा है, ठीक है। ये आपको दिए हुए हैं तीन चार आ, वो दिए हुए हैं कहाँ पे, जैसे कैस्पियन सी है। अभी कैस्पियन सी का हमने ट्रिक पढ़ी थी अगर आपको याद होगा, तो ये चीज़ आपको देखिए ध्यान रखनी है, बार बार रिवाइज करते रहना है, गलती नहीं करनी। कैस्पियन सी के साथ क्या दिया इन्होंने, कजाकिस्तान, ठीक है, कैस्पियन सी के साथ दिया कजाकिस्तान। दूसरा स्टेटमेंट देखिए ब्लैक सी, ब्लैक सी दिया ग्रीस। अब देखिए ब्लैक सी तो हमने ऑल्दो नहीं, ब्लैक सी भी हम पढ़ चुके हैं, रेड सी भी हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इसमें गलती नहीं करनी है आपको, ये समझना आपको इसका आंसर क्या होगा। उसके अलावा Red Sea, Red Sea Syria, हम देखा रेड सी में सीरिया कहीं नहीं है, ठीक है, रेड सी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, रेड सॉरी ये तो रेड सी के अंदर सीरिया नहीं है तो ये रेड सी को हट जाएगा, यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन हट गया, थर्ड से हट गया तो आपका पहले दो ऑप्शन हट गए। उसके अलावा मेडिटेरेनियन सी हमने देखा, जैसे मेडिटेरेनियन सी यहाँ पे था, ठीक है, यहाँ पे आपका ऊपर स्पेन है, यहाँ पे आपका मोरक्को अफ्रीका वाला, तो ये टच होता है, तो फोर्थ बिल्कुल ठीक है, फोर्थ ठीक है, तो इसमें एक ही ऑप्शन बचता है, ठीक है, वन और फोर। वैसे कैस्पियन सी का भी हमने पढ़ा था, अगर याद हो आपको, टी ए आर आई के, ये ट्रिक होती है, ठीक है। आ, कौन कौन सी कंट्री की इससे टच करती है कैस्पियन सी, तो इसे ट्रिक है, मैंने पढ़ाई है, तो इसको देख लीजिए, तो इससे ये भी ए भी ठीक हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं fundamental rights not available to foreign national. ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखिए हमने पढ़े थे कौन कौन से होते हैं, जैसे उनतीस, उनतीस हो गया, उनतीस हो गया, तीस हो गया, ठीक है, उन्नीस हो गया, ये सब राइट्स जो हैं, आ, उसके अलावा चौदह पंद्रह, ठीक है, ये जो है पंद्रह सोलह I guess, पंद्रह और सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये जो है फॉरेन नेशनल्स के पास नहीं होते। तो freedom of speech and expression किस में आता है, उन्नीस में, यानी कि आर्टिकल जो ये है ये तो नहीं होता, नंबर वन, नंबर वन में जो है एक ही स्टेटमेंट में आ रहा है फर्स्ट में, कुछ चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, ठीक है। वैसे ये सिक्सटीन में आता है अपॉर्चुनिटी, यानी कि फिफ्टीन सिक्सटीन, तो सिक्सटीन भी होगा, तो वन, वन और फोर हो गया। एलिमेंट्री एजुकेशन ये पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस में आते हैं, ये वाले हो सकते हैं, उनतीस तीस नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको पता रहेंगी तो आप झट से कर देंगे। नोट पूछा था, अच्छा इसमें नोट पूछा है कौन सा नहीं है, यानी कि फर्स्ट तो है तो आंसर इसका फर्स्ट नहीं होगा, ठीक है, ये हटा दीजिए। जैसे कि मैंने कहा सोलह, ठीक है, हम्म, एक मिनट, हाँ सोलह वाले बात करें, मैं पंद्रह सोलह की हम बात कर रहे थे, तो ये भी नहीं है, तो फोर्थ वाले भी हट गया, तो आंसर इसमें बच जाएगा टू थ्री, ठीक है। इस तरह चीज़ें आपको थोड़ा सा सर्च करनी है, एकदम याद करनी है, एक ही चीज़ पहले, पहले आपको एक चीज़ देखनी है, सबसे करेक्ट कौन सी स्टेटमेंट है जो बिल्कुल करेक्ट है, जिसमें गलती होने का कोई चांस नहीं है, पहले उससे देखिए, उससे आपका क्या होगा, दो तीन ऑप्शन आपके हट जाएंगे, और जैसे दो तीन ऑप्शन हटेंगे, हो सकता है एक स्टेटमेंट से आप तीनों स्टेटमेंट, तीनों जो है पर पहले आपको वो देखना है जो आपको बिल्कुल पता है, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट पता है कि ये तो होगा ही होगा, दूसरा हो या ना हो, तो उससे आप जो है काफ़ी चीज़ें ठीक कर सकते हो। जैसे इस स्टेटमेंट में हम देखिए आर्टिकल 19 हमें पता ही है कि आर्टिकल 19 जो है वो साफ-साफ कहता है कि जो आ, ये फॉरेनर्स के लिए नहीं होगा। नॉट अवेलेबल, not available पूछा है, ठीक है, फॉरेनर्स को अवेलेबल नहीं होगा। फिर मैं ये शायद गलत हमने आंसर लगाया है, आप पहले देखिए not available की बात हो रही है, फॉरेनर्स को नहीं है, तो 19 फॉरेनर्स को नहीं है, तो इससे यही हो जाएगा 1 और 4 ही आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, not available की बात कर रहा है, तो हमें और चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है देखिए ये आ, ये है स्काया मोर, ठीक है, ये भी मैंने आपको पढ़ाया था जब हम पढ़ रहे थे, जब हम गूगल की बात कर रहे थे कि क्वांटम कंप्यूटर्स की बात कर रहे थे, स्काया मोर मैंने पता बढ़ाया था आपको, अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो गलती कर दी आपने, ठीक है। तो ये हमारा डिस्कशन चल रहा है, उसके अंदर ये चीज़ मैंने डिस्कस की थी साफ साफ स्काया मोर से रिगार्डिंग क्वांटम कंप्यूटर्स में यूज होती है, और ये किसने, जो गूगल है, ठीक है, सबसे पहले उसने एक तरह से बोल रहे कि सुप्रीमेसी, क्वांटम कंप्यूटर्स की सुप्रीमेसी उन्होंने प्राप्त की है, और उसी से रिगार्डिंग ये क्वेश्चन था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, सीधा सीधा, अगर पता है तो पता है, नहीं पता तो नहीं पता, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि आप अलग से कुछ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो आंसर इसका क्या होगा, आंसर इसका होगा बी, क्वांटम कंप्यूटर्स। फिर भी थोड़ा सा अगर आइडिया नहीं है तो आप एक बार देख लीजिए गूगल का, मैं बता रहा हूँ रिसेंट पेपर हुआ था जिसमें उन्होंने बोला जो है उन्होंने डिजिटल सुप्रीमेसी प्राप्त कर ली, और उसी के लिए गूगल का जो क्वांटम कंप्यूटर उसका नाम है स्काई मोर, ठीक है। आंसर इसका होगा क्वांटम कंप्यूटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है which what are the common location of, ठीक है, पदूर, ठीक है, ये नई ये लोकेशंस है, पदूर हो गया, ठीक है, चंडीखोल या मैंगलोर। तो ये तीन जो है लोकेशन किसको डोनेट करती, किस चीज़ को जो है ये बार बार न्यूज़ में रहती है। देखिए बहुत इजी आंसर अगर पता है तो ये आंसर इसका होगा स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व। हमारे यहाँ पे देखिए ऐसे पेट्रोलियम रिजर्व्स बनाए जा रहे हैं ये तीन लोकेशन पे, अगर कल को तेल ख़त्म हो जाए तो इन जगह को जो है इनमें तेल रहे और इंडिया के पास कम से कम कुछ समय तक, ठीक है, अगर तेल की अवेलेबिलिटी हमें ना हो, कुछ लड़ाई हो जाए, वॉर हो जाए, तो कम से कम हमारे पास तेल होना चाहिए, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए ये जो है ये एक तरह से रिजर्व है जो इन तीन जगह पे बनाया जा रहा है, तो याद रखिए इसको, ये हो गया। चलिए नेक्स्ट है ये सोइल टाइप के बारे में पूछ रहे हैं, कौन सी सोइल को जो है रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये कैसे पता होगा आपको। देखिए सबसे पहली बात करें, देखिए आपको पता होना चाहिए, ये कहते हैं सब ह्यूमिड क्लाइमेट, ठीक है। एलुवियल सोइल की बात करेंगे, एलुवियल सोइल हमारी ये अगर इंडिया है, अगर मैं ऐसे लेता हूँ इंडिया को, ठीक है, ऐसे लेता हूँ, ठीक है, ऐसे याद कर लीजिए, इंडिया को लेता हूँ, ये हमारे हिमालय है, सपोज कि ये वाला एरिया एलुवियल सोइल है, तो ये क्या सब ह्यूमिड क्लाइमेट है? नहीं, यहाँ पे सब ह्यूमिड क्लाइमेट इतना नहीं है हर जगह, ठीक है। उसके बाद कहते हैं very high amount of vegetation, alluvial में तो वैसे हाई वेजिटेशन नहीं होती, ये हट गया। रेगुर सोइल, रेगुर सोइल कौन सी है? ब्लैक सोइल को बोलते हैं, जो आपके गुजरात में, थोड़ा महाराष्ट्र में इस समय, इवन साउथ में भी है, लेकिन रेगुर सोइल जो है ब्लैक सोइल को बोलते हैं। तो हर जगह ऐसा नहीं कि हाईएस्ट वेजिटेशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। तो इससे क्या होगा, आपका ये भी हट गया, ठीक है, रेगुर भी हट गया, एलुवियल भी हट गया। थर्ड बचा heavy and high acidic and and black, ठीक है, ब्लैक भी है। अब रेड सॉइल तो नाम ही है, रेड सॉइल जो है रेड सॉइल होती है, यहाँ पे आयरन कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। अगर ये इंडिया का पोर्शन <clears throat> यहाँ पे बात करें, ये इंडिया है, तो इस एरिया में जो है बहुत ज़्यादा जो है रेड सॉइल आपको, यानी कि ऊपर से लेके तेलंगाना से या तेलंगाना से ऊपर छत्तीसगढ़ से नीचे नीचे तक है ये, ठीक है। लेकिन ये मोस्टली मिलेगी आपको जो ड्राई एरिया है, ठीक है, उस एरिया में रेड सॉइल। तो ये भी नहीं होगा, आंसर हो गया पीटी सॉइल। ये पीटी सॉइल जैसे आपका वेस्टर्न घाट है, तो ये जहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है वहाँ पे मिलता है, ठीक है, ये हो गया। चलिए ये है नाथपंथी से और ये कॉटन प्रोडक्शन। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। ये देखिए, ये थीम्स वाली एनसीईआरटी में साफ साफ दिया हुआ है। क्वेश्चन क्या है, which of the following character were common to Nathpanthi, Siddhas and yogis, ठीक है। ये देखिए, ये जो क्या हुआ था इस टाइम जो है नाथपंथीज में जो है नाथपंथी, सिद्धाज, योगीज थे, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जो है देखिए इन्होंने कुछ एक फिलोसफी लेके आए थे ये लोग कि क्या फिलोसफी होनी चाहिए। देखिए नॉर्मली जो है आपको पता है ब्राह्मण वगैरह जो है काफ़ी डोमिनेट कर रहे थे, तो उनके अगेंस्ट में ही ये एक तरह से आया था। ब्राह्मणिज्म के जो रिचुअल्स थे उनको एक तरह से ये लोग नहीं मानते थे, ठीक है। भक्ति मूवमेंट उस टाइम की बात है। तो ये योगासन, ठीक है, ये थीम्स की एनसीईआरटी में दिया हुआ है। योगासन, ब्रीदिंग एक्सरसाइज, इन सबको मानते थे। तो ये तो बहुत ईजी है। अगर सेकंड ऑप्शन को आप देखेंगे तो इसमें बिल्कुल सही है, सेकंड ऑप्शन से आपका ये कट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये रिन्यूगेशन ऑफ मटेरियल वर्ल्ड, यानी कि मटेरियल वर्ल्ड को जो है ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, तो ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट, तो इससे ये भी खत्म हो गया। उसके बाद they were popular among upper caste and affluent caste, बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। ये देखिए जो गरीब लोग थे उनको जो है, हम ये अपर कास्ट और एफ्लुएंट कास्ट किसके लिए था, ये था ब्राह्मण जो थे, ठीक है, ब्राह्मण वगैरह वो है उस, उस हिंदुइज्म या ब्राह्मणिज्म को जो है फॉलो करते थे। लेकिन गरीब लोग जो है वो नाथपंथी, सिद्धा, योगी जो है इसको जो है गरीब लोगों के पास ये ज़्यादा से ज़्यादा फैला था, ये कॉमन फिलोसफी जो थी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, बट इस थर्ड स्टेटमेंट से हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट आ गया, they insisted that crux of bhakti lay in, एक मिनट, शेयरिंग अदर्स पेन। तो ऐसा नहीं था, ठीक है, ये इन्होंने ऐसी कोई ऐसा क्रक्स इनका नहीं था भक्ति के अंदर कि पेन को ले, जो भक्ति मूवमेंट प्रॉपर प्रॉपर भक्ति मूवमेंट था उसके अंदर ये चीज़ फिर भी होती थी, ठीक है। ये अपनी सिंपल लाइफ जीते थे, ठीक है। तो ये इसका आ, जो है, एक सेकंड, हाँ, तो ये स्टेटमेंट फोर भी गलत हो गया, तो इससे ये भी गलत हो गया, ठीक है। फोर स्टेटमेंट गलत होगा तो आ, एक मिनट, चलिए, तो फोर स्टेटमेंट से ये भी गलत हो गया, ये भी गलत, तो आंसर क्या होगा इसका ए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको पता होगी तो ये क्वेश्चंस आप ठीक कर सकते हैं। चलिए फिर आज के लिए इतना ही था, अगर कुछ और अलग होगा तो हम उसको डिस्कस करते रहेंगे। चलिए फिर bye bye, take care, see you.